रतलाम से 12 किलोमीटर दूर गांव बांगरोद में एक ऐसा मुक्तिधाम है जो अपने सौंदर्यीकरण के कारण चर्चा में है। जी हां, इस मुक्तिधाम में आकर मन को सुकून और शांति मिलती है और पर्यावरण का साथ भी मिलता है। आइए देखते हैं इस अनोखे मुक्तिधाम पर दबंग न्यूज़ संवाददाता बलराम धमान की एक खास रिपोर्ट। अगर आपको एक ऐसी जगह की तलाश है जहां फूलों की महक हो, लंबे पेड़ हो और वहां माहौल एकदम शांत हो और आप मन को सुकून देने वाली एक अद्भुत सुंदर अनोखे स्थल जाना चाहते हैं तो आपको कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है। रतलाम से 12 किलोमीटर दूर गांव बांगरोद पहुंचकर ले सकते हैं आप इनका आनंद। यहाँ के लंबे लंबे पेड़ और सुगंधित फूल और यहाँ चारों तरफ साफ सफाई और व्यवस्था को देख यहाँ पहुँचने वाला हर शख्स तारीफ करते थमता नहीं। करे भी क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ के लोगों की मेहनत जो रंग लाई है। गांव में किसी के घर मेहमान आता है तो वो भी यहाँ देखे बिना वापस नहीं जाता। उससे भी खास बात तो यह निकल कर आई कि शुभ कार्य भी यहाँ होने लगे हैं। जन्मदिन मनाना, दीपावली के समय दीप और रंगोली लगाकर दीपोत्सव मनाना, अन्नकूट कर यहाँ भोजन करना। यहाँ बच्चे और महिलाएं जाने से डरती नहीं हैं, बल्कि यहाँ पहुँचने वाली महिलाएं सेल्फी भी लेती हैं। यहाँ मन को सुकून के साथ साथ शांति भी मिलती है।
मैं हूं आपके साथ बलराम धमान। मैं इस वक्त मौजूद हूं रतलाम जिला मुख्यालय से लगभग 12 किलोमीटर दूर गांव बांगरोद या बांगरोद पहुंचे हैं। आपको ये जो बगीचा है आलीशान जो एक गार्डन दिख रहा है, ये गार्डन ये गार्डन नहीं है, ये एक शांति धाम है और ये गाँव इस बांगरोद गांव का है। क्या है यहाँ की सच्चाई और ये कैसे बना और आखिर इसकी सच्चाई क्या है, हम ये जहाँ यहाँ जो एक सा, सामाजिक जो कार्यकर्ता है हम उनसे जानना चाहेंगे। सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम देवीलाल पाटीदार है।
अच्छा, ये आप जो अद्भुत जो एक यहाँ जो शांति धाम बना है, यहाँ आने के बाद में एक शांति महसूस हो रही है, हमें भी बहुत अच्छा लगा क्योंकि हम रतलाम से यहाँ आने पर मजबूर हो गए। क्या है इसका राज?
इसका राज यही है कि जब आप एंड में जाते हैं तो कोई अच्छा होना चाहिए, शांति के प्रतीक होना चाहिए। फिर यह समाज सेवाओं का सबका हमें सहयोग मिल रहा है और इस प्रेरणा लेके आसपास के गांव में भी मुक्तिधाम जो सुधारे लोगों ने, और ये सबसे बड़ा मुक्तिधाम एक है सभी समाज न सभी समाज का अंतिम संस्कार यही होता है।
नहीं, ये इसकी यहाँ खास विशेषता ये है कि जब यहाँ मुक्तिधाम में जो भी व्यक्ति आता है यहाँ की तारीफ करता है और ये जिले का पहला ऐसा मुक्तिधाम है जो यहाँ की खूबसूरती खुद यह बता रही है कि वास्तव में कि यहाँ एक आपने एक अनोखा पहल की है। ये सोच आप में आई कैसे और ये इतना अच्छा आपने किया कैसे?
देखो, ये सोच तो क्या है, सब लोगों में आई, गांव का सहयोग भी मिला और यहाँ आने के बाद शांति के प्रतीक धीरे धीरे मिला, सबका सहयोग से ये कुर्सी ये वो सब गांव के सहयोग से मिला और ये आने के बाद वाकई में एक अनुभव होता है शांति का, तो लोग यहाँ स्वतः शांति महसूस करने आते हैं।
जी, कि वास्तव में कि ये हमने एक सोच आई और सोच के तहत हमने जो धीरे धीरे हमने एक पहल जो शुरुआत की और उसका जो एक नज़ारा है जो आज आपके सामने है। आ, हम और भी इसकी क्या है सच्चाई वो हम जानेंगे। यहाँ जो एक और समाज सेवी हमारे साथ में है मौजूद है। सर क्या नाम है आपका?
तेज नारायण बाना।
अच्छा भाना जी, आप ये बताना चाहेंगे कि आखिर यहाँ पे आप क्या क्या सेवा देते हैं, यहाँ पे आपने किस तरीके से क्या क्या सुविधा है यहाँ?
यहाँ लकड़ी की भी सुविधा है, कंडे की भी सुविधा, किसी को घर से लेके आने की ज़रूरत नहीं है। हर सुविधा यहाँ मिल जाएगी आपको। यहाँ तक कि पानी पीने का भी आरओ का पानी देते हैं हम।
हाँ, एक और अगर आप बात करते हैं कि यहाँ पूरे गांव का एक अपने आप में ये शांति दे रहा है और उसके बाद यहाँ एक लोग आने के बाद में यहाँ की तारीफ ही करते हैं, ये है यहाँ की सच्चाई।
जी।
अच्छा। ये जो थे यहाँ के जो स्थानीय जो कार्यकर्ता है, इन्होंने बताया कि ये अद्भुत शांति धाम है, ये कोई गार्डन है, ये गार्डन के रूप में तब्दील है। यहाँ साइड में अगर देखते हैं तो एक मंदिर है, मंदिर के बावजूद में अगर बात करते हैं तो यहाँ एक भैरू जी का स्थान भी है। भैरू जी के स्थान के बाद में यहाँ पे एक हाल बना हुआ, हाल के ऊपर टंकी बनी हुई है, दो टंकी बनी हुई है। और उसके बाद में यहाँ लोग अपने दाह संस्कार करने के बाद में यहाँ जिसको नहाना है वो नहा सकते हैं, जिसको हाथ पाँव धोना है वो हाथ पाँव धो सकते हैं। और उसके बाद में अगर इन्होंने एक और यहाँ बैठने के लिए बैठने के लिए कुर्सियाँ भी लगाई हुई है, जो ये स्थायी जो होती है वो कुर्सियाँ लगाई हुई है। यहाँ रंग पुताई भी किया हुआ है। ये जो पेड़ है इन पेड़ को सजाया भी गया है। और यहाँ इन्होंने ये बताया कि यहाँ पे जो लकड़ी है पर्याप्त मात्रा में यहाँ लकड़ी रखी गई है। और अगर कंडे की अगर बात करें तो कंडे भी यहाँ पर्याप्त मात्रा में कंडे रखे गए हैं। और यहाँ इन्होंने विशेषता ये बताई है कि यह गांव बहुत बड़ा गांव है, कम से कम 6000 लोगों से भी बड़ी आबादी वाला ये इतना बड़ा गांव है और इतना बड़ा गांव का एकमात्र शांति धाम है जो हम इस वक्त यहाँ मौजूद हैं। और, और अभी अगर आप बात करते हैं तो एक विशेषता ये निकल के आई है कि यहाँ कोई जाति धर्म की भी बात तो कभी ना तो कभी हुई है ना ना कभी आगे होगी। इस बात की यहाँ जो कार्यकर्ता है, स्थानीय जो कार्यकर्ता है, जो समाज सेवी है, ये लग, लगातार यहाँ लगे रहते हैं। और यहाँ सबसे अजीब बात तो ये निकल के आई कि यहाँ साफ सुथरा अगर देखा जाए तो इतनी गजब साफ सुथरी व्यवस्था जो की गई है, ये वास्तव में ये धन्यवाद के पात्र हैं। ये लोग यहाँ जो आज पहुँचते हैं, जो यहाँ के लोग हैं स्थानीय, वो लोग जो तारीफ करते हैं वाकई तारीफ करने लायक है। मेरे साथ कैमरा पर्सन चंद्रशेखर चौहान के साथ बलराम धमान, Dabang न्यूज़, रतलाम।
रतलाम से Dabang न्यूज़ के लिए बलराम धमान की यह विशेष रिपोर्ट।